इस लेक्चर में हम Curved Surface के ऊपर हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर फोर्स निकालना सीखेंगे और बाद में हम सेंटर ऑफ प्रेशर भी निकालेंगे Curved Surface के ऊपर। तो देखिए आपको यहाँ पे Curved Surface दिया हुआ है। ये Curved Surface कौन सा है? बीसी है, इट इज बीसी। ठीक है, तो हमको निकालना है कि यहाँ पे टोटल प्रेशर फोर्स कितना लगेगा। ठीक, कितना लगेगा। तो देखिए यहाँ पे पहले हम देखेंगे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कितना लगेगा, फिर हम देखेंगे वर्टिकल डायरेक्शन में कितना लगेगा। ठीक, तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में पहले कितना लगेगा, तो देखिए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो प्रेशर फोर्स लगेगा वो इस वाले फेस पे लगेगा। जो आपका गेट है उस गेट का ये क्या है, प्रोजेक्टेड एरिया है वर्टिकल प्लेन में। तो इसका प्रोजेक्टेड एरिया वर्टिकल प्लेन में आपको इस तरीके से नज़र आ रहा है। ठीक है, तो इसके ऊपर क्या लगेगा, एफ एक्स लगेगा। ये जो गेट है इस पर वर्टिकल डायरेक्शन में भी फोर्स लगेगा, एफ वाई भी लगेगा। ये किसके कारण लगेगा, जितना वेट ऑफ द लिक्विड इस वाले एरिया में रहे और इस वाले एरिया में रहे, तो वो कितना आएगा, वो एफ वाई की वैल्यू आएगी। तो देखिए पहले ये जो प्रोजेक्टेड एरिया है बीसी गेट का, उसको ध्यान से देखिएगा, दैट इज डी से सी तक का है, मतलब डी से सी तक वाले एरिया को अपने को कंसिडर करना है। तो गेट का, बीसी गेट का प्रोजेक्टेड एरिया डीसी है। अब डीसी की जो सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो आपको देखिए यहाँ पे नजर आ रही है, it is the centre of gravity of DC. इसकी जो दूरी है ऊपर से, उसको मैंने क्या बोला है, एच बार बोला है। अब देखिए सेंटर ऑफ प्रेशर क्या होगा, सेंटर ऑफ ग्रेविटी के नीचे आएगा। यहाँ पे क्या लगेगा, टोटल प्रेशर फोर्स लगेगा। तो इसकी दूरी देखिए ऊपर से मैंने क्या लिया है, एच एस्ट्रिक लिया है। तो बीसी के जो प्रोजेक्टेड एरिया पे जो हॉरिजॉन्टल फोर्स लगेगा एफ एक्स, वो देखिए आपका इस तरीके से लगेगा, दैट इज एफ एक्स। तो ये एफ एक्स क्या है आपका, it is the total pressure force on the projected area of curve surface BC on vertical plane. ठीक है, इसका जो प्रोजेक्टेड एरिया आएगा वर्टिकल प्लेन के ऊपर, उस पे जो टोटल प्रेशर फोर्स लगेगा उसको मैंने क्या बोला है, एफ एक्स बोला है। ठीक है, तो एफ एक्स इस गेट के इस प्रोजेक्टेड एरिया पे लगेगा। तो total pressure force on C D that is F x, ये अब कैसे निकालेंगे, इसके लिए फॉर्मूला क्या है, रो जी ए एच बार है। तो रो आप जानते हैं, जी जानते हैं, A is the area of this gate. तो देखिए इसका यहाँ वाला हिस्सा आपको नजर नहीं आ रहा है, आपको कौन सा हिस्सा नहीं नजर आता है, इस साइड वाला जो इधर जाता है, इधर जाता है। आपको तो क्या खाली एक लाइन यहाँ पे नजर आ रही है, लेकिन ये वाला हिस्सा आपको नजर नहीं आ रहा है। तो उसमें ए क्या होता है, दैट इज एरिया।
एरिया और एच बार क्या होता है, देखिए पहले एरिया समझते हैं। ये जो लंबाई है ये आपका कितना है, दैट इज डी है, और ये वाली जो साइड है उसको मैंने क्या बोला है, बी बोला है। तो इसका जो एरिया आएगा that is our D into B. तो एरिया मैंने लिखा डी इंटू बी। अब जो गेट का ये जो प्रोजेक्टेड एरिया है जिसपे एफ एक्स लग रहा है उसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी की दूरी ऊपर से that is H bar. H bar निकालना है तो देखिए ये कितना आपका ए है और ये कितना आएगा आपका डी बाई टू आएगा। तो देखिए यहाँ पे एच बार मैंने लिख दिया that is A plus D by two. इसके बाद यहाँ पे आपको एच एस्ट्रिक का क्या फॉर्मूला है, एच एस्ट्रिक अगर आपको निकालना है total pressure force F X कहाँ पे लगेगा, हम जानते हैं I G upon A H bar plus H bar पे लगेगा। आई जी, आई जी निकालना है तो बी डी का क्यूब बाय ट्वेल्व। किस एक्सिस के और मोमेंट ऑफ इनर्शिया उस एक्सिस के वर्ड जो कि वाटर Surface के पैरेलल है। तो इस एक्सिस ने किसको काटा, डी वाली साइड को काटेगा, इसलिए मैंने यहाँ पे डी का क्यूब किया है। अब देखिए यहाँ पे वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स लगेगा, तो vertical force F Y, F Y force कैसा लगेगा, इस तरीके से लगेगा। ये एफ वाई फोर्स किसके कारण लगेगा, एफ वाई फोर्स किसके कारण लगेगा, weight of the water supported by B C up to free surface. ठीक है, यहाँ पे जो पानी है जिसको ये गेट आपका सपोर्ट कर रहा है, तो किस पानी को सपोर्ट कर रहा है, एक तो यहाँ इस एरिया में जो पानी है, ये क्वार्टर सर्कल एरिया में जो पानी है इसको सपोर्ट कर रहा है, प्लस यहाँ पे जो पानी है उसको सपोर्ट कर रहा है। ये दोनों का जो वेट रहेगा वो वर्टिकल डायरेक्शन में ये फोर्स लगाएगा। देखिए इन दोनों का वेट नीचे की ओर लगेगा, लेकिन गेट पे जो फोर्स लगेगा ये ऊपर की ओर लगेगा। तो हमें ये एफ वाई निकालना है, वर्टिकल डायरेक्शन में जो फोर्स आएगा। तो देखिए हम क्या कर रहे हैं, weight of the portion A B C D E के बराबर आएगा। एफ वाई कितना आएगा, weight of the portion A B C D E के बराबर आएगा। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, weight of the portion A B D E plus plus weight of the portion B C D, इन दोनों के वेट को अपन जोड़ देंगे। तो देखिए इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, अब इसको मैं लिख सकता हूँ वेट, वेट की जगह मैं क्या लिख सकता हूँ, रो जी इंटू वॉल्यूम लिख सकता हूँ। हम जानते हैं वेट इज इक्वल टू कितना होता है, दैट इज एम जी होता है। हम जानते हैं कि डेंसिटी इज इक्वल टू क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम होता है। तो मास की जगह क्या लिख सकते हैं, डेंसिटी इंटू वॉल्यूम लिख सकते हैं। तो वेट की जगह देखिए हमने क्या लिख दिया, that is rho into volume into g. ठीक है, तो यहाँ पे मैंने क्या लिख दिया, weight equal to rho g into volume, rho g into volume आपका वेट के जितना होता है। तो देखिए weight of the portion A B D E अगर आपको निकालना है तो हम क्या करेंगे, rho g into volume of the portion A B D E. ठीक है, रो जी का मल्टीप्लाई कर देंगे वॉल्यूम ऑफ द पोर्शन से। अब weight of the portion B C D इसका निकालना तो रो जी का मल्टीप्लाई कर देंगे, volume of the portion B C D में मल्टीप्लाई कर देंगे।
अब देखिए अगर आपको वॉल्यूम निकालना है तो एरिया इंटू लेंथ करना पड़ेगा। अगर आपको इस पोर्शन का वॉल्यूम निकालना है तो ये एरिया, ये आपका एरिया हो गया, ठीक, इंटू ये वाली साइड जो आपको नज़र नहीं आ रही, जो आपकी कितना है that is B है, हमने बी बोला है उसको। तो देखिए volume of A B D E, तो आपने कितना लिखा A B into B D, A B ये वाली साइड हो गया, इंटू बी डी इंटू ये वाला, ये वाली साइड that is जिसको बी बोला है, तो इसका वॉल्यूम आ जाएगा। अब नीचे वाले का वॉल्यूम निकालना तो पहले इसका एरिया निकालना पड़ेगा इस क्वार्टर सर्कल का। क्वार्टर सर्कल का एरिया कितना होता है, pi r square by four. तो मैंने देखिए पाई आर स्क्वायर, आर कितना है that is B D, B D is the radius, B D का होल स्क्वायर बाई फोर कर दिया। वॉल्यूम निकालना है तो ये जो बी वाली साइड है इसका भी मैंने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये वॉल्यूम आ गया। तो एफ वाई आपने लिख दिया that is rho g A B into B D into B plus pi by four B D का होल स्क्वायर इंटू बी, तो इससे क्या आ जाएगा, एफ वाई आ जाएगा। अब देखिए एक और फिगर देखते हैं इसमें। ये मान लीजिए इस तरीके का आपका कोई गेट है, यहाँ पे पानी वो रोक रहा है, तो हमको निकालना है कि इस पर टोटल प्रेशर फोर्स कितना लगेगा, कहाँ पे लगेगा, उसका रिजल्टेंट क्या आएगा, रिजल्टेंट का एंगल क्या आएगा। तो देखिए यहाँ पे ये इसकी सेंटर ऑफ ग्रेविटी है, इसकी दूरी यहाँ से जो आ रहा है उसको मैंने क्या बोला है, एच बार बोला है। ये इसका सेंटर ऑफ प्रेशर है, यहाँ पे टोटल प्रेशर फोर्स लगेगा, that is उसको मैंने क्या बोला है, एच एस्ट्रिक बोला है। तो इसमें देखिए हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में भी फोर्स लगेगा और वर्टिकल पे भी लगेगा। हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में जो फोर्स लगेगा इसका जो प्रोजेक्टेड एरिया रहेगा जो कि वर्टिकल रहेगा उस पे लगेगा। ये जो गेट है इसका जो प्रोजेक्टेड एरिया वो कौन कैसा है आपका, वर्टिकल है। वर्टिकल पे आपका कितना लगेगा, एफ एक्स लगेगा। अब यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टल कितना लगेगा, एफ एक्स, और ये वर्टिकल फोर्स कितना लगेगा, जितना वेट ऑफ द वाटर ये डिस्प्लेस कर देगा। वेट ऑफ द वाटर जो ये गेट डिस्प्लेस कर देगा उतना यहाँ पे वर्टिकल डायरेक्शन में फोर्स लगेगा। तो हम इतने इसके अंदर जितना पानी आ सकता है या जितना पानी ये इसको डिस्प्लेस कर देगा उतना यहाँ पे क्या लगेगा, एफ वाई आपका लगेगा। तो देखिए हम निकालते हैं, हम पहले हॉरिजॉन्टल फोर्स एफ एक्स निकालते हैं जो कि यहाँ पे आपका लगेगा, एफ एक्स लगेगा। ये एफ एक्स किस पे लगेगा, projected area of A C B पे लगेगा। तो एफ एक्स क्या है, total pressure force on the projected area of the curve A C B on vertical plane, ये वर्टिकल प्लेन के ऊपर, ठीक। तो F x is total pressure force on A B, ये ए बी के ऊपर टोटल प्रेशर फोर्स लग रहा है। ये कैसे निकालेंगे, rho g A H bar. Rho g आप जानते हैं, ए एरिया, किसका एरिया? इसका एरिया अपन लिखा निकाल लेंगे। ये आपका क्या है? सेमी सर्कल है। सेमी सर्कल का एरिया कितना होगा? Pi r square by two. H bar, H bar आपको दिख रहा है, एच बार कितना आएगा? That is D by two. अब इसमें एच एस्ट्रिक निकालना है। एच एस्ट्रिक मतलब टोटल एफ एक्स कहाँ पे लग रहा है, तो ऊपर से कितने दूरी पर लग रहा है? एच एस्ट्रिक पे लग रहा है। इसका फॉर्मूला क्या है? I G upon E H bar plus H bar. I G निकालना है, इस रेक्टेंगल का मोमेंट ऑफ इनर्शिया इस एक्सिस का निकालना है जो कि वाटर Surface के पैरेलल है। ये देखिए, ये आपका रेक्टेंगल है, जो प्रोजेक्टेड एरिया वो रेक्टेंगल है, तो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना आ जाएगा? बी डी का क्यूब बाय ट्वेल्व। इसी तरह इस पे वर्टिकल फोर्स एफ वाई भी लगेगा। ये देखिए एफ वाई आपको लगता नजर आ रहा है। ये एफ वाई किस कितना लगेगा? जितना वेट ऑफ द वाटर इसने डिस्प्लेस कर दिया है, ये जितना वेट ऑफ द वाटर ये सपोर्ट कर सकता है उतना क्या लगेगा? एफ वाई। तो देखिए हमने लिखा weight of the water enclose और supported by the curve A C B, या वेट ऑफ द वाटर जितना ये कर्व डिस्प्लेस कर देगा उतना क्या लगेगा? एफ वाई लगेगा। तो देखिए कितना वेट ऑफ द वाटर आएगा इसमें, तो एफ वाई इक्वल टू मैंने क्या लिखा? Weight of the portion A C B O A, ये ए सी बी ओ ए इसके वेट के जितना। वेट क्या होता है? रो जी इंटू वॉल्यूम। तो एफ वाई क्या आ गया? Rho g into volume of A C B O A अपन ने लिख दिया। तो वॉल्यूम को हम क्या लिख सकते हैं? एरिया इंटू विड्थ लिख सकते हैं। तो area of A C B into width, तो ये वॉल्यूम ऑफ पूरा आ जाएगा, इस सेमी सर्कल का वॉल्यूम आ जाएगा। एरिया हम क्या लिख सकते हैं? Pi r square by two, क्योंकि ये सेमी सर्कल है। इस, इस, इसी ने क्या करा? वाटर को डिस्प्लेस किया है, तो मैंने क्या करा? एरिया इंटू विड्थ कर दिया। तो एफ वाई निकालना तो rho g into area into width of this semi circle. ठीक, अब हम इस पे प्रॉब्लम करते हैं ताकि हमारे और कंसेप्ट क्लियर हो जाए।